A very good morning, my dear students. Welcome back on my YouTube channel. Today I will give a summary of chapter 19 in English literature that is A Memoir of Hope. तो इस चैप्टर को हम समरी के माध्यम से समझेंगे। आपको इससे इजीली समझ में आएगा कि इस चैप्टर में एग्जैक्टली क्या दिया हुआ है। तो आइए समझते हैं इस चैप्टर को। इसमें जो राइटर है वो अपने ओल्ड डेज़ को याद कर रही हैं, अपने चाइल्डहुड डेज़ को याद कर रही हैं और अपने मेमोरीज शेयर कर रहे हैं इस चैप्टर में कि हम उन्हें क्या क्या चीज़ें अपने बचपन की याद हैं और क्या क्या चीज़ें वो उन्हें जो अच्छी लगती थी वो सारी चीज़ें उसमें बता रही हैं जिनसे उन्हें विशेष लगाव था, अटैचमेंट था। तो आइए इसमें डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले ये आप खुद भी पढ़ सकते हैं, मैंने इसमें फ़ोटो दिया हुआ है आपको क्लिक करके, और मैं इसमें आपको hindi बताऊंगी इसकी ट्रांसलेट करके। तो इसमें क्या होता है कि the writer remembers a yard with a sand box and a jungle gym where there were were an English sheep dog named Charto Charlotte, rabbits and turtles and kittens. तो इसमें क्या था कि लेखक को एक सैंड बॉक्स और एक जंगल में जंगल जिम के साथ अपना एक आंगन याद है, जिस आंगन में एक सैंड बॉक्स था, एक जंगल जिम थी और वहाँ पर उनके पास कई पेट्स भी थे जिसमें रैबिट्स थे, टर्टल थे और एक शीप डॉग था जो शीप्स को माइंड करता है वो डॉग था, और कुछ कछुए, कुछ खरगोश, बिल्ली के बच्चे, ये सब पेट्स भी उन्हें याद हैं कि वो थे उनके यहाँ आंगन में। और उन्हें वो अपना गेम याद आता है जो रेड लाइट ग्रीन लाइट वाला वो खेला करते थे, और ईस्टर अंडे का शिकार, बर्थडे पार्टीज़, ये सब उनको याद आ रहा है अपने बचपन का। इसके अलावा उनकी माँ का जो कि एक फ़ोटोग्राफ़र थी, फिल्म बनाने के लिए उनका एक रूम था और एक रूम ऐसा भी था जहाँ पर वो कराटे की प्रैक्टिस किया करते थे। और <clears throat> क्या था एक the fence was because clutter plastic toys and yard equipments, bike and old jalopy filled up our side yard. मतलब एक दीवार बना दी, कुछ बेकार कबाड़ा सामान पड़ा हुआ था, जैसे कि कुछ बेकार के खिलौने थे, कुछ इक्विपमेंट्स थे, कुछ ऐसे उपकरण थे जो आंगन में काम आते थे, है ना, कुछ पुरानी बाइक वगैरह, पानी लगाने का जो जलोपी वो था, और क्या था कि कुछ भी जो भी बेकार टूटा फूटा सामान था वो पड़ा हुआ रहता था उनके आँगन में। तो पड़ोसियों ने शिकायत की कि ये इस तरह से अच्छा नहीं लगता है, तो बाहर से निकलने वाले लोगों को वो बुरा लगता था। तो उन्होंने एक दीवार खड़ी करवा दी थी, उस दीवार से वो ढक दिया था जिससे जिससे वो बाहर से आने जाने वाले लोगों को नहीं दिखाई दे, छिपाने के लिए उसको। तो उस, और उस दीवार पर क्या बना दिया गया था, एक जायंट येलो स्माइली फेस बना दिया गया था आउटसाइड, जिससे कि वो देखने में अच्छा लगे, बाहर आने जाने वाले लोगों को स्माइली फेस दिखता था और उसके पीछे वो सामान पड़ा हुआ था। और <clears throat> क्या था फिर उसके बाद इसमें क्या बताया गया है कि द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान जो अमेरिकी सरकार थी वो ऐसे एक लैंड की तलाश में थी जहाँ पर पानी और बहुत अधिक मात्रा में हो और पानी और मतलब लाइट की व्यवस्था अच्छी हो। तो ऐसी भूमि खोज रही थी वो मैनहट्टन परियोजना को विस्तार करने के लिए, मतलब वहाँ पर वो अपने परियोजना अपनी फैक्ट्री स्थापित करने के लिए। तो उन्होंने दक्षिण पूर्व में 200 मील की दूरी पर एक ऐसी जगह पाई जहाँ पर उन्हें इस तरह का लैंड मिला हन हैनफोर्ड में, है ना, जो कि कोलंबिया में याकिमा नदी, कोलंबिया और याकिमा नदी के संगम पर बना हुआ है, है हैनफोर्ड। तो हैनफोर्ड में एक रेगिस्तान मिला उन्हें ऐसा, और उसमें हैनफोर्ड ऐसी जगह थी जहाँ पर कि उन्हें पानी और बिजली जो कि उसकी सप्लाई प्रचुर मात्रा में होती थी वहाँ हैनफोर्ड नामक जगह पर। तो ये दुनिया का पहला प्लूटोनियम उत्पादन रिएक्टर बनाने के लिए बिल्कुल सही जगह थी रिचलैंड। रिचलैंड जो कि कोलंबिया नदी के पास था और वहाँ की साफ़ सुथरी सड़कें थी अमेरिका की तरह, अमेरिका के शहरों की तरह दिखता था जो। लेकिन उसका इतिहास जो था, उसका हिस्ट्री जो थी, उसमें कुछ प्रॉब्लम्स थी, मतलब इतिहास एक उलझा हुआ था। उलझा हुआ से मतलब है कि अमेरिकी जो सरकार थी उसने क्या किया था, न्यूक्लियर प्लांट्स लगाए थे वहाँ पर। न्यूक्लियर प्लांट्स लगाने की वजह से पंद्रह सौ लोगों को हैनफोर्ड से लाकर बसा दिया था वहाँ पर रिचलैंड में, ठीक है। ये सब इसमें लिखा हुआ है आपकी समरी में और उसका मैं हिंदी ट्रांसलेट कर रही हूँ जिससे आपको इजीली समझ में आ जाए। तो फिर क्या हुआ कि वहाँ से क्या हुआ कि कुछ किसानों को मतलब वहाँ से ट्रांसफ़र किया गया और कुछ एक किसानों को जो वहाँ के निवासी थे मजबूर किया गया वहाँ से हटाने के लिए और पाँच सौ छियासी वर्ग मील एक स्थल बनाया गया, श्रमिकों को आयात किया गया, वहाँ उन्हें टेंट टेंट में रखा गया। उसके बाद वहाँ रिचलैंड में छोटे ट्रैक्ट हाउसेज में उन्हें रखा गया किसानों को। लेखक की शिक्षक जो थे पीट शॉ, वो प्रथम विश्व युद्ध लेखक के एक शिक्षक थे पीट शॉ। जो राइटर हैं इस, इस चैप्टर के, उनके एक टीचर हुआ करते थे पीट शॉ, जो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में वो नेवी में थे, है ना। और फिर क्या हुआ कि दक्षिण कैलिफोर्निया में परमाणु उद्योग में एक इलेक्ट्रॉनिक इंजीनियर बन गए थे, लेकिन हैनफोर्ड में पूरे शीत युद्ध में वो व्यस्त रहे। इसलिए उन्नीस सौ उनहत्तर में क्या हुआ, 1969 में दादाजी पीट और दादी एलिस, उनकी दादी और उनके दादाजी अपने चार बच्चों के साथ वॉशिंगटन चले गए। फिर उनकी सबसे बड़ी बेटी, उनकी मतलब मौसी कैथी, कुछ ही हफ्तों बाद बाद चली गई थी, है ना। मतलब क्या हुआ था कि लेखक की जो सिस्टर थी उन्होंने रिचलैंड छोड़ दिया था, इसलिए वो काफ़ी अपसेट थी कि मतलब उनके जाने के बाद उनका भी मन नहीं लगता था। तो उनकी माँ इस कदम से काफ़ी व्याकुल थी, ठीक है। और वो भी सोच रही थी कि वो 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 भी यहाँ ये जगह छोड़कर वहीं पर सेटल हो जाएँ। तो इस तरह से ये थोड़ा सा अपने ओल्ड मेमोरीज़ पर बेस्ड एक स्टोरी है, जिसका समरी मैंने आपको बताया है। I hope आपको समझ में आया होगा चैप्टर, और जो मेन मेन पॉइंट्स थे वो इसमें बिल्कुल क्लियर हो गए हैं, जिस पे बेस्ड है ये स्टोरी, और जो आपको बताया गया है इस स्टोरी में वही सब मैंने आपको hindi में ट्रांसलेट किया है। और बाकी आपको इसके जो वर्ड मीनिंग्स है वो मैं आपको पहले ही भेज चुकी हूँ, उसको ट्रांसलेट करके। इसके बाद मैं आपको क्वेश्चन आंसर्स आपके क्लास ग्रुप पे प्रोवाइड कराऊंगी। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।